आप सभी का स्वागत है। मंडे को मार्केट कैसा ओपन हो सकता है, मार्केट में आपको कहां पर बाइंग या कहां पर सेलिंग करना चाहिए Nifty या Bank Nifty के अंदर, उसके पीछे का क्या लॉजिक होने वाला है, सब कुछ बात करेंगे इसी वीडियो में। तो वीडियो बिल्कुल पूरा देखते रहिए, चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैंने आप सभी के सामने Bank Nifty का चार्ट ओपन किया है। Bank Nifty का चार्ट अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छे पैटर्न इस जगह बनते हुए दिखाई दे रहे हैं और कुछ लेवल मैं आपको बताना चाहूँगा, कुछ तरीका मैं आपको बताना चाहूँगा और एक बोनस टिप मैं आपको देने वाला हूँ वीडियो के एंड पे, तो वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते रहिए। ठीक है, सबसे पहले तो अगर मैं बात करूँ तो आपको सभी को याद होगा कल मैंने आपसे बात की थी कि मार्केट में देखिए जो ऊपर का जो लेवल है, यानी अगर मैं बात करूँ उस जगह उनतालीस हज़ार चार सौ चौबीस के आसपास की जो इसमें लेवल था वो कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंट का काम करता हुआ दिखाई दे रहा था। और आज के दिन अगर आप देखोगे तो आज के दिन देखिए जो ऊपर की साइड गया ही नहीं है, इसने जो कहीं ना कहीं लेवल ऊपर की साइड मारा है वो आज की बात करूं तो उनतालीस हज़ार दो सौ के समथिंग ये आज के ऊपर गया है। यानी अगर मैं बात करूं तो इस लेवल पे ये गया ही नहीं है। नीचे की साइड अगर मैं बात करूं तो इसमें क्या आपको दिखाई दे रहा है कि भाई इस जगह इसने हाई मारा, फिर इस जगह इसने लो मारा और फिर इस जगह इसने हाई मारा और फिर इसके जा नीचे लो मारा। यानी अगर मैं बात करूं तो मार्केट एक लोअर टू लोअर इसमें काम करता हुआ दिखाई दे रहा है। नीचे की साइड अगर हम बात करें तो अड़तीस हज़ार चार सौ के समथिंग का इसने लो मारा, अड़तीस हज़ार चार सौ। अब इसका लॉजिक क्यों है भाई, गिरावट क्यों आ रही है या कल तेज़ी आ सकती है, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप समझो कि यहाँ पे हुआ क्या है कि जो वॉल्यूम है, इस वॉल्यूम में देखिए इस लेवल तक क्या हुआ कि काफ़ी लोगों ने इस जगह सीई बाइंग किया, ठीक है, ये क्या किया है सीई बाइंग। फिर मार्केट में एक तेज़ी आई और तेज़ी आप सभी को पता है कि इस लेवल से इसमें तेज़ी आई थी। फिर ऊपर के लेवल पे इस जगह से देखिए प्रॉफिट बुकिंग चालू हुई और नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो एक अच्छी खासी गिरावट आपको देखने को मिली ऊपर के लेवल पे। अब देखिए ये सभी कॉल मैंने आपको अपने Telegram चैनल पे भी दिए थे, मैंने इस जगह देखिए आपको चार्ट भी दिया था आज के दिन। और आप अगर आप देखोगे तो उनतालीस हज़ार का देखिए पीई मैंने आपको दिया था। उसके बाद अगर आप देखोगे ज़बरदस्त प्रॉफिट आप सभी का बनता हुआ दिखाई दिया और काफ़ी लोगों ने अच्छा पैसा बनाया। देखिए काफ़ी लोग अच्छा पैसा बना रहे हैं, काफ़ी लोग अच्छा काम कर रहे हैं। अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। चलिए अब बात करते हैं आगे। तो यहाँ पे हम बात करते हैं इस जगह छोटे चार्ट पे कि भाई छोटे चार्ट पे हम कैसे काम कर सकते हैं और वहाँ पे लेवल कैसा आपको देखने को मिलता है। तो इस जगह मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे देखिए मैंने इस जगह मैं आपको इस जगह देखिए Bank Nifty का चार्ट ओपन करता हूँ।
जिससे आपको बिल्कुल क्लियरिटी दिखाई दे। और देखिए मैंने कल इसके ऊपर वीडियो भी आपके लिए पब्लिश किया था, अगर आपने उसको देखा होगा, bank nifty Nifty का वीडियो पब्लिश किया था। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए अब बात करते हैं इस जगह। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है। सबसे पहले तो अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे वन आवर्स का चार्ट दिखाई दे रहा है, वन आवर्स का चार्ट दिखाई दे रहा है। नीचे के लेवल से हम बात करें तो नीचे के लेवल से देखिए एक इंच में अच्छी खासी देखिए आपको एक सपोर्ट दिखाई दे रहा है। इसमें अगर मैं बात करूँ तो एक लेवल और मैं आपको यहाँ से दिखाना चाहूँगा, ये आपका देखिए ये एक अच्छा खासा सपोर्ट इसमें दिखाई दे रहा है। यानी अगर मैं बात करूँ तो अड़तीस हज़ार पाँच सौ ये काफ़ी महत्वपूर्ण देखिए अब इसमें सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। मैं इस जगह लिखना भी चाहूँगा अड़तीस हज़ार पाँच सौ का इसमें क्या बनता हुआ दिखाई दे रहा है, सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब ये क्यों बनना है भाई, इसको आपको समझना है कि ये सपोर्ट क्यों बनना है, सवाल पूछिए। क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे, देखिए मैं बड़े चार्ट पे बात करता हूँ हमेशा, तो यहाँ पे जब इसमें तेज़ी आई थी, यहाँ पे देखिए 10 तारीख 10 जनवरी की मैं बात कर रहा हूँ, फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो इसमें उन्नीस जनवरी के आसपास की गिरावट आपको देखने को मिली, फिर एक कंटिन्यू सपोर्ट लिया था यहाँ पे 25-24 जनवरी के आसपास, और फिर उसके बाद एक अच्छी तेज़ी आपको देखने को मिली बाजार के अंदर। अब जो बाजार ओपन होगा वो सात तारीख को हुआ, यानी मंडे को बाजार ओपन होगा। तो यहाँ पे हुआ क्या है कि भाई जो आपके ये वाले जो लेवल थे, देखिए ये वाले जो लेवल थे, ये कहीं ना कहीं अभी आपका क्या काम करते हुए दिखाई दे रहे थे, रजिस्टेंट का काम करते हुए दिखाई दे रहे थे। इस जगह मैं लिखना चाहूँगा रजिस्टेंट। और इस लेवल पे भी अगर आप देखोगे तो इस लेवल पे भी आपको क्या दिखाई दे रहा है, रजिस्टेंट दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी बाजार ने देखिए इस लेवल पे क्या काम किया है, इस लेवल पे कहीं ना कहीं सपोर्ट का काम किया है। तो अब हम आगे कैसे काम कर सकते हैं, जैसे कि मैंने वन आवर्स का चार्ट ओपन किया है। अब इसमें आपको एक चीज़ समझना है, ठीक है, कि अगर अब गिरावट आएगी या मार्केट गिरावट के साथ ए, काम करना चाहेगा तो वो कहाँ से करना चाहेगा, इस जगह अड़तीस हज़ार पाँच सौ के आसपास। अब इसमें काम कैसे करना है इसके बारे में अपन समझ लेते हैं, ठीक है। अगर आपको देखिए इस जगह पीई में अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो वो कैसे मिलेगी वो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। अगर मार्केट अड़तीस हज़ार पाँच सौ के नीचे जाता है, प्लस जो आपका वन आवर्स का कैंडल है, वन आवर्स का कैंडल यानी एक घंटे का जो कैंडल है उसमें नीचे क्लोजिंग दे देता है। कैसे क्लोजिंग देगा, मार्केट ऊपर ओपन हुआ, नीचे क्लोजिंग, ठीक है, इसके नीचे क्लोजिंग दे दी इसने, तो हम क्या कर सकते हैं, इस जगह पीई बाइंग कर सकते हैं। फिर हमारा पहला टारगेट क्या होगा, अड़तीस हज़ार चार सौ का पहला टारगेट देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की अगर मैं बात करूं तो अड़तीस हज़ार तीन सौ का देखने को मिलेगा। और बड़े टारगेट की अगर मैं बात करूं तो बड़ा टारगेट इसमें आपका अड़तीस हज़ार दो सौ पचास का आपका तीसरा टारगेट देखने को मिलेगा। यानी अगर मैं बात करूं तो इसमें हम तीन टारगेट के लिए काम कर सकते हैं, जो कि आपका ढाई सौ पॉइंटों के समथिंग का है, ठीक है।
अब यहाँ पे आप देखिए एक चीज़ समझो कि आपका जो सपोर्ट है वो आने वाला क्या हो जाता है, रेजिस्टेंट हो जाता है। देखिए यहाँ पे आपको देखिए रेजिस्टेंट, इस जगह रेजिस्टेंट, ये रेजिस्टेंट, अब ये आपका क्या सपोर्ट का काम कर रहा है। तो अगर ये अड़तीस हज़ार पाँच सौ के नीचे जाता है जब भी हम इसमें शॉर्ट कर सकते हैं, वरना हम शॉर्ट नहीं करेंगे। इस जगह अगर आप देखोगे तो पहला, दूसरा और तीसरा टारगेट आपको देखने को मिलेगा 150, 250 पॉइंटों के लिए। आप पीई इस जगह बाइंग कर सकते हो, ओपनिंग ऊपर और क्लोजिंग नीचे वन आवर्स के चार्ट पे। इतना आपको समझ में आया? अगर समझ में आया तो देखिए वीडियो को बिल्कुल लाइक करते जाइए और अपना अच्छा सा एक कमेंट कीजिए, ठीक है, वीडियो के नीचे। अब चलिए बात करते हैं इस जगह अपन पंद्रह मिनट के चार्ट पे कि भाई पंद्रह मिनट के चार्ट पे ये कहानी क्या निकल के आती है। देखिए हमने इसके बारे में बात की। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए कि भाई बाजार है, चंचल है, नीचे आ सकता है, नीचे ओपनिंग हो सकती है। अगर नीचे ओपनिंग हो जाती है तो भाई हमको क्या करना है, ठीक है, उस जगह क्या करना है भाई, तो मैं आपको बताना चाहूँगा इस जगह देखिए अगर बाजार नीचे की साइड ओपनिंग देता है, यानी अगर मैं बात करूँ इस लेवल के आसपास, ये वाला आपको लेवल दिखाई दे रहा है, देखिए ये नीचे की साइड आपका, ये आपको मैं दिखाना चाहूँगा, ये एक तो आपका ये सपोर्ट बनता है जो कि आपका सैंतीस हज़ार छः सौ के समथिंग का सपोर्ट है, और दूसरा अगर मैं बात करूँ तो दूसरा जो सपोर्ट आपका बनता है ये वाला अड़तीस हज़ार दो सौ के समथिंग, ठीक है। अगर मार्केट देखिए इस जगह ओपन देता है, नीचे की साइड ओपन दे देता है इस जगह, यानी अगर मैं बात करूँ एक अच्छी खासी गिरावट के साथ, जो कि अगर मैं कैलकुलेट करूं तो 500 पॉइंट की इस जगह गिरावट बनती है, ठीक है। 500 पॉइंट आपका नीचे ओपन होता है तो इस जगह ओपन हो जाता है, यहाँ पे थोड़ा समय बिताता है और समय बिताने के बाद एक फास्ट मूव, देखिए मैं आपको हमेशा बताना चाहूँगा कि जब मार्केट गिरावट के साथ ओपन होता है और उसमें अगर एक फास्ट मूव इस जगह देखने को मिलता है तो वहाँ पे हम क्या बाइंग कर सकते हैं, सीई बाइंग कर सकते हैं। क्यों बाइंग कर सकते हैं? क्योंकि देखिए मार्केट आपका 500 पॉइंट इस जगह माइनस में खुला, देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये आपका मार्केट है, ठीक है, वहाँ से आपका नीचे मार्केट 500 पॉइंट इस जगह ओपन हुआ। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो कॉल का प्राइस है वो कॉल देखिए, मान लीजिए कि इस जगह कोई जो कॉल था वो आपको इस जगह सौ रुपये की प्राइस पे मिल रहा था, ठीक है, लेकिन वही कॉल आपको अगर 500 पॉइंट आपका बाजार नीचे ओपन हो जाता है तो मार्केट कहीं ना कहीं वही कॉल आपको 40 से लेके 50 पॉइंट के आसपास मिल सकता है। तो यहाँ से आपका जो रिस्क एंड रिवॉर्ड है वो आपका अच्छा हो जाता है, ठीक है। यानी इस जगह आप कितना एसएल ले सकते हो भाई, इस जगह जैसे कि आप सभी को पता है कि हम 20 से लेके 25 पॉइंट का एसएल लेते हैं। एक तो आपका छोटा एसएल हो गया, लेकिन इस जगह से जो रिवॉर्ड है वो बड़ा हो जाएगा। इस जगह से आप अस्सी रुपये का भी टारगेट रख सकते हो, नब्बे का भी रख सकते हो, ठीक है। तो ये आपको चीज़ें सीखना चाहिए कि भाई मार्केट अगर नीचे आता है तो उसमें पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको सबसे पहले ये चीज़ें समझना है कि भाई मार्केट नीचे आया है तो आया क्यों है, क्योंकि भाई ऊपर के लेवल पे यहाँ पे कहीं ना कहीं जो आपके एफ आई एस है उन्होंने कहीं ना कहीं सेलिंग किया है। इस जगह क्या किया है, एफ आई एस ने सेलिंग किया, या अगर मैं बात करूँ डी आई एस ने सेलिंग किया। अब जी एफ आई एस और डी आई एस कौन होते हैं, इसके ऊपर मैं एक कंप्लीट वीडियो बना दूंगा जिससे आपको समझ में आ जाए, ठीक है।
तो फिर अपन इस जगह समझ लेते हैं कि अगर मार्केट आपको अड़तीस हज़ार, देखिए इस जगह मैं लिखना चाहूँगा अड़तीस हज़ार दो सौ के समथिंग मिलता है तो क्या करना चाहिए आप सभी को मैं बताना चाहूँगा। इस जगह देखिए हम इस जगह आपका सीई बाइंग कर सकते हैं, ठीक है। क्या बाइंग कर सकते हैं? सीई। लेकिन कंडीशन आपका एक ही है कि जो आपका कैंडल है, आपका इस जगह तीस मिनट का जो कैंडल है वो कैंडल ऊपर नीचे ओपनिंग देगा, ठीक है, लेकिन क्लोजिंग ऊपर ही होना चाहिए, यानी अड़तीस हज़ार दो सौ के ऊपर ही क्लोजिंग होना चाहिए। ये मैंने आपको जो पैटर्न बनाया ना, इसके ऊपर ही होना चाहिए, इसके नीचे नहीं जाना चाहिए। इसके नीचे जाएगा तो मार्केट फिर वेरिश हो जाएगा, इसके ऊपर ही रहता है और फिर एक बाउंस बैक देता है। तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसमें हम बाइंग कर सकते हैं, सीई बाइंग कर सकते हैं, ठीक है, जो मैंने आपको बताया। तो पहला हमारा टारगेट क्या होगा, अड़तीस हज़ार अड़तीस हज़ार तीन सौ पचास का पहला टारगेट, अड़तीस हज़ार पाँच सौ का आपका दूसरा टारगेट। अब देखिए बड़े टारगेट हमको देखने को मिलेंगे और लास्ट टारगेट होगा अड़तीस हज़ार छः सौ का। अब आप ये सोचिए कि मैंने अड़तीस हज़ार छः सौ पे जो तीसरा टारगेट क्यों दिया है, क्योंकि आप सभी को पता है कि अड़तीस हज़ार जो छः सौ का जो लेवल है ना, वो आपका सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काफ़ी बार काम किया है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं वहाँ पे एक सेलिंग का प्रेशर देखने को मिलेगा, इसलिए मैंने इस जगह तीसरा टारगेट आपको उसी लेवल पे दिया था। तो इस जगह आप ये तीन लेवलों के लिए काम कर सकते हो, ठीक है। बाकी एक चीज़ और देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो Telegram चैनल पे मैं आपको जो पोस्ट करता हूँ, जहाँ पे जो मैं चार्ट आपको दिखाना चाहूँगा, एक सेकेंड, ये देखिए जो चार्ट मैं पोस्ट करता हूँ, इस चार्ट को देखा करो। देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये मैंने चार्ट पोस्ट किया है, इसके पीछे का क्या लॉजिक था कि भाई इस जगह गैप है। देखिए ये गैप आपको दिखाई दे रहा था ना, ये गैप, ये गैप था, देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं ये गैप बने थे इसके अंदर, तो उस गैप से आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ एक और देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इस जगह देखिए ये गैप आपके, ये वाले गैप आपके दिखाई दे रहे हैं ना, तो जब आपको चीज़ें समझ में आ, आने लगती है तो आप बड़े टारगेट लेने के लिए तैयार हो जाते हो, ठीक है। इस चीज़ आपको समझ में आई। अब चलिए बात करते हैं कि मार्केट ओपन कैसा हो सकता है, ठीक है, उसके बारे में। अब देखिए अब मैंने आप सभी के सामने ऑप्शन चैन ओपन किया है। जैसे कि आप सभी को पता है कि मार्केट अब जो ओपन होगा वो इस जगह देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा, अब जो मार्केट आपका ओपन होगा वो सात तारीख को होगा, ठीक है। तो इसको अपन कैसे काम करना है वो अपन समझ लेते हैं। तो ऑप्शन चेन पे अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस जगह कॉल की, क्योंकि देखिए कॉल में देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोगों का लॉस हुआ है, काफ़ी लोगों का लॉस हुआ है। अब इन लोगों ने देखिए होल्ड काफ़ी किया। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे देखिए अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो अड़तीस हज़ार नौ सौ पे देखिए होल्ड किया, काफ़ी लोगों ने होल्ड किया है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि भाई इनको होल्ड ही करना था, इनकी मजबूरी थी, क्योंकि मार्केट में कहीं ना कहीं देखिए लॉस हुआ तो हमारा जो सोच होता है वो ये होता है कि भाई लॉस हो रहा है, देखिए लॉस हो रहा है तो उसको होल्ड किया जाए, ठीक है, तो इसलिए इन्होंने होल्ड किया। अब यहाँ पे एक चीज़ और समझा देता हूँ कि मार्केट देखिए ऊपर की साइड ओपन हुआ, मान लीजिए कि मार्केट ऊपर की साइड ओपन हो गए, तो यहाँ पे लोगों का क्या होगा कि ऊपर की साइड जो इनको लॉस हो रहा था वो इस जगह प्रॉफिट बुक करेंगे और उसके वजह से देखिए मार्केट नीचे आएगा और नीचे आने के बाद अगर ये सपोर्ट लेता है तो उसके बाद हम बाइंग कर सकते हैं। ये वाला देखिए मैं आपको Telegram चैनल पे दे दूंगा, जो कि मैंने आपको बताया ना कि नीचे की साइड आपका एक सपोर्ट है जो कि अड़तीस हज़ार दो सौ के समथिंग है, वो इसी बेसिस पे है कि भाई मार्केट अगर सपोर्ट पे मिलता है ना तो हम बाइंग कर सकते हैं। ऊपर की साइड लोग क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करेंगे। उसी जगह अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या हुआ भाई, इस जगह देखिए लोगों ने क्या किया, इस जगह भी होल्ड किया, लेकिन उतनी बड़ी क्वांटिटी नहीं है। यहाँ पे आप क्वांटिटी देखिए भाई, दस हज़ार क्वांटिटी, चालीस हज़ार और सत्तर हज़ार। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो नौ हज़ार, दस हज़ार, तेरह हज़ार, चवालीस हज़ार, काफ़ी बड़ी क्वांटिटी है भाई। लेकिन इस जगह क्वांटिटी अगर आप देखोगे आठ हज़ार, आठ हज़ार, सात हज़ार, तेईस हज़ार, छः हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, मतलब इसी टाइप की क्वांटिटी है। बड़ी क्वांटिटी इन्होंने इस जगह होल्ड नहीं किया है, क्योंकि भाई इनको प्रॉफिट हुआ, इन्होंने सोचा कि भाई प्रॉफिट हुआ है लेके जाइए। अब यहाँ पे एक चीज़ समझ में आ रहा है कि जो गिरावट की संख्या बन रही है वो कहाँ से बन रही है कि भाई नीचे के लेवल पे अगर ये क्रॉस करता है, जैसे कि अगर मैं बात करूं बड़ी गिरावट का, देखिए जो संदेश इस जगह आपको देखने को मिलेगा वो आपको देखने को मिलेगा अड़तीस पाँच सौ का, क्योंकि इसी लेवल पे अगर आप देखोगे ना तो देखिए यहाँ पे आपको समझ में आएगा, जब पूरे लेवलों पे देखिए इतनी बड़ी होल्डिंग नहीं है। देखिए यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है, किसी लेवल पे देखिए इतनी बड़ी होल्डिंग नहीं है। होल्डिंग कहाँ पे, इस वाले लेवल पे। यहाँ पे अगर आप देखोगे तेईस हज़ार की समथिंग की चेंजिंग आपको दिखाई दे रही है। ओ आई की अगर मैं बात करूँ तो चवालीस हज़ार के समथिंग की आपकी चेंजिंग दिखाई दे रही है। यानी अगर मैं टोटल बात करूँ तो कहीं ना कहीं इस जगह आपको साठ सत्तर हज़ार के समथिंग की चेंजिंग आपको दिखाई दे रही है। यानी ये वो लेवल है जिस लेवल को अगर मार्केट क्रॉस करता है तो वहाँ पे हम सेलिंग करने की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि बड़ी तेजी या बड़ी मंदी कहाँ से देखने को मिलेगी। तो इसमें देखिए एक पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसके लो से बात करूं तो ये लो आपने देखा, और इसका देखिए लास्ट वाला कॉलम से अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे यहाँ पे हो क्या रहा है कि जो आपका लो है इस जगह हाई है, ये आपका लो है इस जगह हाई है, ये आपका इस जगह कहीं लो आ सकता है और इस जगह हाई है। यानी पैटर्न में अगर आप देखो तो इस लेवल से सेलिंग आपको दिखाई दे रही है। अगर मार्केट नीचे की साइड आता है तो यहाँ से कहीं सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा, और अगर तेज़ी इसमें आनी है तो इसको ऊपर के लेवल को क्रॉस करना पड़ेगा, जो कि कहीं ना कहीं निकल के आते हैं। इस जगह मैं आपको दिखाना चाहूँगा उनतालीस हज़ार, देखिए उनतालीस हज़ार आपका छः सौ का जो लेवल है, यानी अगर मैं हाई है, अगर इस हाई को जो क्रॉस करता है तो आपको बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है ऊपर के लेवल पे, या फिर आपको सपोर्ट पे बाइंग करना चाहिए। दोनों चीज़ें मैंने आपको बता दिया है कि मार्केट में ट्रेंड कैसे काम कर रहा है। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हमारे Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको कुछ बताना है या पूछना है तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हो। जय हिंद, वंदे मातरम।